के गाइस वेलकॉम बैक टूए आई स्पोर्स आप सभी लोगों का एक और नहीं यूटूब वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है उबीद कर रहा हूं आपको कल वाली वीडियो बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी होगी आप लोगो जरूर पसंद आयोंगे हमारे किड़ बैग और बागी जो समान में आपको दिखा था था आइप आज मैं आपके लिए लेख के आहा हूं खुद के ब्रेंड के कुछ टाइम पहले भी मैंने इंके बैट डाले तो बहुत बड़िया रिस्पॉंस मुझा आया है सारे बैट बिग्गे थे मेरे पटा फट से आपके पता चल जाए पहला बैट आपको दिखाता हूं इसमें अगर आप वैसे आप खुदी नोटिस कर लेंगे यह देखिए पहला बैट देखिए कितनी शांदार इसमें ग्रेंस का स्ट्रक्चर है मालब कोई भी इजली इसको बेफकू बना के कस्मी इंगलिस ब्लो बोल के बे तो यह बैट आपके लिए हम रेडि करके लाए हैं और इसमें अगर वेट की बात करें अभी वेट स्केल पर देख लेते हैं 1200 से प्लस ही वेट रहेगा बारासो दस पंद्रा तक बारासो बीस भी जा सकता भाई देखो बारासो चब्स ग्रम पच्चिस ग्रम माल लो इसमें थिकने से आपको 45 mm के आसपास मिल जाएंगी 42 से लेगे 45 mm के बीच में तो आपको 30 से प्लस 34 33 34 mm अराम से मिल जाएगा यह वाला बैट विदाउट गन केविंग में स्पाइन देख सकते कां खतम हो रही है आप सोल्डर देखिए सोल्डर भी थिक है मोटे सोल्डर है प्रोफाइल के बारे में यहां से भी देख सकते हैं चलिए एक सेमी न्यू रेड़ बोल से स्कप्टिंग देखते हैं और आपको दिखाते हैं तिंग में आपको कोई कमी नहीं मिलेगी जैसे मैंने आपको बताया कि बैट यह फुली रेडी टू पिले हैं हमने सारा काम इस बैट में कोई भी जैनुवन सी काया थाती कि बल्ला तूटता है कुछ भी होता उसकी हमारी रिस्पोंसिबिलिटी रहेगी और हम अगर जैनुवन बिल्कुल तरीके से बैट में नुक्षान आता है खराब निकलता है तो आपको रिप्लेस्मेंट भी मिलेगी हैंडल की वा तो यह सर्फिज आपको मिलेंगी बैट बागी नौग हमने आपको करके दे रखा है तो जो बैट आपको चलेगा उसका स्क्रीन शोल लीजिए और मैसेश कर सकते हैं टोटल चार बैट आपको दिखा हुआ पहला यह बैट हो गया इसके बाद देखिए अगला बैट सारे ब पहचान सकते हो कि भाईया मेरा बैट नौग हुआ नहीं यह नहीं कहा रहा है कि सारे बल्ले दब जाद दबेंगे जादा को बल्ला कम दबेगा खोई ना के बराबर हलका वह तो दबता ही दबता है बल्ला जब मशीनों करा आते हो तो ऐसा आपको निशान देखने हो मिल सक आके देते हैं आपको दूसरा बैट है आज की वीडियो का यह देखे 45 प्लस ही होगी इसकी अजीज तो देखे लो भाई 32 33 mm से कम नहीं होने वाला स्पाइन कहां खतम हो रही है आइडियल प्रोफाइल है सोल्डर देख लीजिए तो और कॉर्पेट क्रिकेट के लिए बोल लीजिए या टी टूंडी गेम्स के लिए बोल लीजिए अच्छा बैट है 1240 ग्राम इसका वजन है यह देखे यह इसकी यूज प्रोफाइल है य प्रेंड यह दूसरा बैट है आज आपके लिए पसंद आया तो ले सकते हो स्क्रींशोल डीम कर सकते हो 4500 रपीज में और आप लोगों को पता ही हमने आप लोगों के लिए सब्सक्राइब देखे लेते हैं 1220 ग्राम का वजन इसका अब देखिए सामने से फेस बड़िया ग्रेंस का स्ट्रक्चर क्लीन बैट बिल्कुल बैट नमबर थ्री होगा आज की वीडियो का 45 एजिस मिल जाएंगे आराम से आपको 34 mm2 मिल जाएगा यह देखिए बैक बड़िया बड़िया मार आ रही भाई नॉकिंग करने बाद और बैट को बड़िया बैट खुल जाते हैं नॉकिंग के बाद यह देखिए इसको ट्राइ कर सकते हैं इस बड़िया एक बैट दिखाऊंगा कोई भी आपको हलका बैट देखने को नहीं मिलेगा और आज की वीडियो का चौथा बैट देखिए सारे सेलेक्टिड बैट है है जो हम आपको दिखा रहे हैं यह देखिए बैक साइड लेने से पहले देखिए 1216 ग्राम दस से 20 ग्राम बैट का वीड आप ट्रिगर कर सकते हैं चोटी मूठी चीज़े से अगर आपको यह ग्रिप नहीं पसंद आप इस से थोड़ी ची आपक इसका वेड कम हो ग्रिप का वोगरिप लगा सकते हो छोटे मोटे एक्स्ट्रा श्टीकर हटा सकते हो अलका सा सेंट पेबर यूज कर सकते हो माला इसलेक्स करवाना तो इस तरीकर से 15-20 ग्राम भजर आप आप अधस कर सकते हो इसकी टेंशन मतलेना बागी यह देखिए प् बैड मी मौश्यर ज्यादा कंटेन हो रहा है संब यह देखे फेंग स्काव मैं आपको कोई भी कमी नहीं मिलेगी मा सीधा आपको बोलो तो मार सारी बल्लो मिलेगी शकल उपर नीचे की सकल हो सकती है ठिकनेश उपर नीचे हो सकती है बड़ जो सबसे इंपोर्टन पार्ट है हुआ है बैड का बालेंस है मार मार वोले तो पिंग सीधी सी बात आप आके चेक किजिए इन बल्लों को उसके बाद परचेस कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं बाकी सारी डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखिया वहां जाके किलिक करके मेरी शॉप के बारे में सब कुछ जान सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं बाकि मैं आपको सब कुछ एक्स्प्रेइन करते हैं गुगल में नगे गोगल मी समय आपको करते मारे में सब्सक्राइब की चया वीडिया सब्सक्राइब 102 से deso टाइमिंग रोज सबस्क्राइब करें इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेर कीजिए और बहुत बढ़िया बैट आपके लिए लेका हो और पसंद आया तो मंगा लेजी इस वीडियो खत्रम करते हैं कल मिलते को और वीडियो